हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। मैं kushal sharma, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल kushal classes। तो देखिए, लास्ट टाइम हमने pair of linear equation in two variables के सॉल्यूशन के बारे में डिस्कस किया था। आज हम उन डिफरेंट मेथड्स को अप्लाई करने वाले हैं। आज का मेथड रहेगा हमारा Graphical Method, और जो एल्जेब्रिक मेथड्स के तीन पार्ट बताए थे, एक तो सब्सटीट्यूशन मेथड था, एक हमारे पास एलिमिनेशन मेथड था और एक क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। ये सभी मेथड जो हैं वो हम आगे की वीडियोस में कवर अप करने वाले हैं। सो, चलिए देखते हैं Graphical Method के थ्रू कैसे पेयर ऑफ linear equations के सॉल्यूशन को फाइंड आउट किया जा सकता है। तो देखिए, कोई एक एग्जाम्पल लेकर चलते हैं। रैंडमली uh, कोई भी एक एग्जाम्पल पिक कर लेते हैं कि मान लीजिए हमें दो equations गिवन है, like two x minus three y is equal to five, one equation, and another equation is three x plus four y is equal to six. कुछ भी मैं रैंडमली ऐसे ही कोई भी नंबर्स यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ। बेसिकली हमें इस मेथड को समझना है, है ना। अगर आपको इनके लॉजिक्स समझ आ जाते हैं तो नंबर कैसे भी आ जाएं आपको उससे दिक्कत नहीं होगी। क्लियर? तो देखिए, हमने ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन की एक वीडियो देखी थी लास्ट से लास्ट में भी, जिसमें हमने linear equation in two variables का ग्राफ बनाना देखा था। यूँ समझिए वो काम हमें दो बार करना है लेकिन एक ही ग्राफ पर। तो यही है Graphical Method और कुछ भी नहीं है। That means कि मैं एक एक करके इनके सॉल्यूशंस निकाल लेता हूँ। तो देखिए, मैं फ्रॉम वन फर्स्ट equation से एक्स की वैल्यू निकाल लेता हूँ, ठीक है। सो थ्री वाई को मैं दूसरी तरफ शिफ्ट करूँगा तो प्लस थ्री वाई हो जाएगा, और एक्स की वैल्यू निकालते हैं तो five plus three y divided by two. So अब मैं यहाँ पर वाई की वैल्यू अगर वन ही रख देता हूँ, सो एक्स किसके इक्वल आएगा, five plus three time of one divided by two. मैं ऐसी वैल्यूज़ रखने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि उससे कोई पॉइंटों में रिजल्ट ना आए, ताकि हमें उनको ग्राफ पे प्लॉट करते वक्त दिक्कत ना हो, है ना। वरना तो हमें पता है कि भाई एक linear equation in two variable के इनफाइनाइट सॉल्यूशंस पॉसिबल हो सकते हैं। इस बार मैं माइनस वन रख के देख रहा हूँ। सो देखिए, माइनस वन रखा, so three into minus one minus का थ्री हो जाएगा डिवाइडेड बाई टू, तो ये आ गया two by two one. Okay, so इसकी जो टेबल है वो बाद में बना लेते, चलो बना ही लेते हैं इधर ही, <clears throat> यहाँ बना देता हूँ फ़िलहाल मैं।
ठीक है। सो दो पॉइंट्स, अगर आपको ये लगे कि हाँ मैं बिल्कुल सही जा रहा हूँ तो ऐसे सिचुएशन में दो ही पॉइंट इनफ हैं। एक्स की वैल्यू फोर आ रही थी, वाई की वैल्यू वन से, एक्स की वैल्यू वन आ रही है, वाई की वैल्यू माइनस वन से, है ना। सो अब मैं फ्रॉम टू सेकंड equation को और चूज़ कर लेता हूँ और उसके भी पॉइंट्स को फाइंड आउट, मतलब उसके भी सॉल्यूशंस को फाइंड आउट कर लेते हैं, ठीक है। सो यहाँ से भी एक्स की ही वैल्यू निकाल लेते हैं, देखते हैं क्या सिचुएशन बनती है। एक्चुअली रैंडमली कोई भी नंबर पिक किए हैं तो दिक्कत भी हो सकती है, तो देखते हैं कुछ ऐसी वैल्यूज़ रखने की कोशिश करेंगे कि हमारे पास कंप्लीट सॉल्यूशंस आए। Okay, so put y is equal to, देखिए अगर मैं यहाँ पे ज़ीरो रखता हूँ तो, तो चलो हाँ उससे तो बात बन गई। सो मेरे को एक और पॉइंट सोचने में शायद से थोड़ा सा टाइम लग जाएगा। तो six minus zero six by three, यहाँ तो टू आ गया है। अब y की ऐसी क्या वैल्यू रखें कि कुछ कंप्लीट सॉल्यूशन आ जाए। तो देखिए अगर मैं वन रखता हूँ तो न्यूमरेटर में टू बचेगा, टू रखता हूँ तो एट माइनस टू बचेगा, थ्री रखता हूँ तो वो ठीक है। सो यहाँ पर चलो थ्री रख लेते हैं, हालांकि थोड़ा सा नेगेटिव में जाना पड़ेगा पर कोई दिक्कत नहीं है, थ्री रख लेते हैं, ठीक है। So six minus twelve divided by three, so minus six divided by three, ये आ गया माइनस टू। सो इधर से हमारे पास टेबल क्या बन रही है, कोई पॉइंट फ़िलहाल कॉमन देखने को मिला, I don't think कि अभी तक तो कुछ ऐसा मिल रहा है, है ना। सो देखिए दोनों से हमने टेबल तैयार कर लिया, एक्स की वैल्यू टू आ रही है, वाई की वैल्यू जीरो से, एक्स की वैल्यू माइनस टू आ रही है, वाई की वैल्यू थ्री की वजह से। अब बेसिकली एक्स की हाईएस्ट वैल्यू फोर यूज हो रही है दोनों ही टेबल में और मिनिमम वैल्यू यूज हो रही है माइनस टू तक। ये इसलिए देख रहे हैं ताकि उसके अकॉर्डिंगली हम अपना ग्राफ प्लॉट कर पाए। ओके, वाई की वैल्यू मैक्सिमम तीन तक यूज हो रही है और मिनिमम माइनस वन तक यूज हो रही है, ये देखिए, है ना। सो बीच में ही ड्रॉ कर लेते हैं, माइनस टू तक हमें जाना है, ज़्यादा नेगेटिव की ज़रूरत हमें नहीं पड़ेगी। वाई की आई थिंक माइनस वन है लोवेस्ट, सो यहाँ बना लेते हैं, ऑलमोस्ट अपना काम चल जाएगा। ये अपना एक्स एक्सिस, ये Y axis, Y negative and that one is X negative. So minus one and minus two, one two three and four, है ना। और y के मैक्सिमम आई थिंक तीन तक जाना है, तो one two and three. So चलिए पहला पॉइंट पिक करते हैं। देखिए पहला पॉइंट है फोर वन। सो एक्स की तरफ पहले हम फोर यूनिट चलते हैं, फिर वाई की तरफ वन यूनिट चलेंगे, तो दैट मीन्स कि हम यहाँ कहीं पहुँच गए हैं, ठीक है। एंड देन नेक्स्ट पॉइंट है वन माइनस वन। सो पहले एक्स की तरफ वन यूनिट चले, फिर वाई की तरफ माइनस वन यूनिट चले। ओके, मैंने यहाँ पे डिनोट नहीं किया, माइनस वन। सो बेसिकली हम कहाँ पहुँच गए, यहाँ, ठीक है। तो ये दो पॉइंट्स आ चुके हैं, इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर लेते हैं, ठीक है। <clears throat> कोई नहीं, इसका ऑप्शन शायद से है, पर ये रोटेट नहीं होएगी। <laughs> ओके, हो सकती है लिटिल बिट, आई थिंक ये इससे काम चल जाएगा, है ना। वरना हम स्केल की हेल्प तो लेंगे ही जब एक्चुअल ग्राफ पर हम इसको प्लॉट करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट टेबल को हम चूज़ करते हैं। इसके कॉर्नर पे कहीं पर मैं लिख देता हूँ कि ये हमारी equation वन की लाइन है, ठीक है। ये लिखना एक बेटर वे है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारे पास टू ज़ीरो, टू ज़ीरो। सो पहले एक्स की तरफ टू चलते हैं, फिर वाई की तरफ ज़ीरो, दैट मीन्स कि हम कहीं नहीं पहुँचे, हम इधर ही रह गए, दैट मीन्स कि ये पॉइंट, ठीक है। And then minus two three, so पहले एक्स की तरफ माइनस टू यूनिट चलते हैं, देन वाई की तरफ थ्री यूनिट चलते हैं, दैट मीन्स कि हम यहाँ कहीं प्लॉट कर सकते हैं पॉइंट को। अब हमें सिंपली क्या करना है कि इन दोनों पॉइंट्स को आपस में अब ज्वाइन करना है, है ना। सो मान लीजिए कुछ इस तरीके से ये ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है। लिटिल बिट मैं इसको नीचे शिफ्ट कर लेता हूँ। तो ये बन गई हमारी सेकंड लाइन की equation. अब देखिए ग्राफिकल सॉल्यूशन हमें कैसे निकालना होता है कि इन दोनों का जो ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट है, ये intersecting point actually X axis को कहाँ कट कर रहा है, ठीक है, ध्यान से देखेंगे तो, और इसको हम वाई पे परपेंडिकुलर डालें तो ये वाई एक्सिस को कहाँ कट कर रहा है, हमें ये दो पॉइंट्स जो हैं वो पता करने होते हैं, ठीक है। मान लीजिए ये एक्स को कट कर रहा है टू पॉइंट टू पर और वाई को कहीं कर रहा है ये माइनस ज़ीरो पॉइंट थ्री कर लेते हैं एग्जैक्टली, या टू ही कर देते हैं, ऐसा कुछ एग्जैक्टली पता नहीं चल रहा बिना किसी ग्राफ के, है ना। तो देखिए जो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को जहाँ ये पॉइंट कट करेगा वो पोर्शन जो है हमें क्या प्रोवाइड करवाएगा, इसके कोऑर्डिनेट्स। तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो गया 2.2 और वाई कोऑर्डिनेट क्या हो गया माइनस ज़ीरो पॉइंट टू, यानी कि एक्स की ये वैल्यू आई और वाई की ये वैल्यू आई, ये ऐसी वैल्यूज आ गई जो हम हमारी equation में सब्सटीट्यूट करें इन दोनों ही इक्वेशंस में, तो ये इन दोनों इक्वेशंस को सेटिस्फाई करेगी, है ना। तो यहाँ पर हमने नोटिस क्या किया कि ये दोनों लाइंस एक दूसरे के क्या है, इंटरसेक्टिंग लाइंस है। ग्राफिकली भी हमने शो कर दिया, ग्राफिकली हमने इसका सोल्यूशन भी निकाल दिया, है ना। लास्ट वीडियो में हमने ये देखा था कि जब दो लाइंस प्लॉट की जाती हैं तो वो या तो इंटरसेक्ट करेंगी या वो पैरेलल होंगी या वो कॉन्सिडेंटल होंगी, है ना। तो आपसे इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि चेक कीजिए सबसे पहले कि वो ग्राफिकली क्या रिप्रेजेंट कर रही है, कौन सी सिचुएशन को रिप्रेजेंट कर रही है, और फिर उसका ग्राफ भी प्लॉट करना है। तो यूँ समझिए हमें यही काम करके दिखाना है, ठीक है। तो ये था हमारा ग्राफिकल मेथड कि ग्राफिकल मेथड के थ्रू कैसे पता किया जाए कि x का क्या रिजल्ट आ रहा है और y का क्या रिजल्ट आ रहा है उस पर्टिकुलर पेयर पर काम करते हुए। दो linear equations थी हमारे पास इन टू वेरिएबल्स में, उसको हमने ग्राफिकली सोल्व किया। ओके, होपफुली आपको ये जो मेथड है वो समझ आया होगा। सो, किसी तरह का अगर कोई डाउट रहता है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं, और साथ साथ ये भी कमेंट करके बताएं कि आपको कंटेंट कैसा लगता है, कैसा समझ में आता है और क्या चीज़ें इंप्रूव की जा सकती हैं। ओके, और कंटेंट अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक के साथ साथ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें ताकि उनको भी कुछ ना कुछ सीखने को मिले और मुझे भी मोटिवेशन मिले। ओके, सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।